नमस्कार, जय जवान जय किसान। हमारे देश का किसान क्यों है इतना परेशान, जबकि हमारे देश का किसान है हमारे देश की शान। वो अपना काम करता है रोज़, उसका है रूटीन, खेती बाड़ा खेती बाड़ी करना है उसका रूटीन, जिसकी वजह से हमारे पेट में होता है रोटी इन। शुद्ध रूप से आज शुद्ध रूप से अन्नदाता परेशान है, क्योंकि देश में कितना ही कोई नास्तिक हो, कोई भी नास्तिक, कोई भी दिन में दो टाइम पेट पूजा करता है। सीक्रेट गेम है, सीक्रेट गेम है। जो नहीं करता है पूजा, पेट पूजा ऐसा बोलता है, वो झूठ बोलता है। उसको हमारी तरफ से, त्रिपाठी परिवार की तरफ से मिर्ज़ापुर के दो तीन डायलॉग। तो अन्नदाता के साथ ऐसा क्यों? भाई हमारा मानना है, हम किसान परिवार से हैं, तो हमारे लिए एक तरफ अन्नदाता और एक तरफ अन्नदाता, पेट पूजा उसी से होती है। हमारे घर पे तो आटा भी किसान आटा ही आता है, फिर ये अन्नदाता को इस तरह से परेशानी क्यों? मैंने bollywood के बहुत सारे लोगों से पूछताछ की, श्रीमान अमिताभ बच्चन जी को फ़ोन लगाया, फ़ोन नहीं लगा, बार बार एक ही आवाज़ आ रही थी, आपकी कॉल प्रतीक्षा में है, आपकी कॉल प्रतीक्षा में है, पर प्रतीक्षा पूर्ण नहीं हुई। शुद्ध रूप से हमें लगा कि वो यानी मिस्टर बच्चन घर पे नहीं है, किसानों के साथ है। फिर हमने आमिर खान को फ़ोन लगाया, उनका फ़ोन नहीं लगा, वो भी शायद देश के लाल सिंह चड्ढा किसानों के साथ है, क्योंकि ये दोनों ही किसान हैं, इनके पास कागज़ पत्तर है। केवीपी किसान विकास प्रोटेक्शन प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट।
फिर हमने आदरणीय क्रांतिवीर, पुराने क्रांति के के वीर मनोज कुमार जी को फ़ोन लगाया, उनका भी फ़ोन बंद आया, निश्चित रूप से बंद आया। फिर हमें याद आया, अरे मनोज जी तो वो भी तो भारत है और आज भारत बंद है, तो उनका फ़ोन कैसे लगेगा। हाथ जोड़ के निवेदन है, देश के किसानों को परेशान ना करें, क्योंकि bollywood वाले जितने भी हैं वो रियल हीरो है। हमारे किसान भाई जो है वो रियल हीरो है, उन्हीं की वजह से हमारी पेट की समस्या का हल होता है और आज उन्हीं के पास हल नहीं, तो वही हमारे असली हीरो है। हमारे ऋषि कपूर वही है, हमारे ऋषि मंत्री वही है, हीरो है, भारत के लाल है, ज़मीन के लाल। आज देश में कल्चर के नाम पे एक ही चीज़ बची हुई है, एग्री एग्री एग्रीकल्चर। कल्चर के नाम पे एग्रीकल्चर ही बचा हुआ है, उसकी रक्षा करो। रणनीति मत करो, राजनीति मत करो, उनके कंधा पे अपना धंधा मत चलाओ। आधे नेता उनके फेवर में है और आधे नेताओं को उनकी वजह से फीवर है। ये क्या है? शुद्ध रूप से क्या है? राजनीति है। बाईस दलों का समर्थन है, क्योंकि दलों का मतलब बिचौलियों का इसमें पतन होने वाला है। Direct one to one, direct one to one सरकार उनको सपोर्ट करना चाहती है, और कुछ दलों का भी, मैंने सुना तेईस दलों का उनको साथ है, और तेईस दलों का हार का बदला लेना चाहती है वो तेईस दल। वो तेईस के तेईस दल चौबीस की तैयारी कर रहे हैं, हार का बदला लेना चाहती है और चौबीस की जीत की तैयारी कर रहे हैं। शुद्ध रूप से गड़बड़ा रहा है मामला। जय जवान जय किसान, और किसान है हमारी देश की शान। अरविंद केजरीवाल जी को नज़रबंद बंद कर दिया, पहले भारत बंद किया, फिर अरविंद केजरीवाल को नज़रबंद किया। अरे धरना पे उनको बैठने दो, वो धरना किंग है, he is dharna star. वो कहते धरना ज़रूरी है, उनके विरोधी कहते धरना मना है। अरे उनका बैठना तो बिल्कुल स्वाभाविक है, क्योंकि वो अन्नदाता का सम्मान करते हैं, क्योंकि उनका दाता ही अन्न है, अन्नदाता। उन्हें बैठने नहीं दिया जा रहा, नज़र बंद कर दिया गया। ऐसा ना करें। हमारे लिए देश के किसान बहुत ज़रूरी है। शहर वाले खेती बाड़ी नहीं करने जाते। खेती यानी हमारा खेत, बाड़ी यानी घर। तो खेती बाड़ी, खेती को ही अपनी बाड़ी समझने वाले हमारे किसान। शहर वालों को देश की उतनी फिक्र नहीं है जितनी गांव वालों को है। स्पष्ट शुद्ध रूप से कह रहा हूँ, क्योंकि धर्म जी ने जिनका आज जन्मदिन है, happy birthday to you Dharam ji. आज देश धर्म संकट में है, आज आपका जन्मदिन है, आशीर्वाद दीजिए। ही मैन बन के आइए, हम सबको आशीर्वाद दीजिए। आप भी किसान पुत्र हैं। धर्म जी ने कहा था कि मेरा गांव मेरा देश, तो मेरा गांव ही मेरा देश है, शहर शायद हमारा देश नहीं है। तो समर्थन कीजिए किसानों को जितनी सुविधा दी जा सकती है। अब उनको आंदोलन नहीं, उनके घर पे आने दो लोन, मदद करो, क्योंकि किसान अगर नहीं है तो दुनिया में कोई नहीं है। दौलत से पेट भरोगे क्या? शोहरत से पेट भरोगे? अगर आपने नहीं मेरी बात मानी तो मैं इस आंदोलन पर भी एक वेब सीरीज़ बनाऊंगा, मिर्ज़ापुर थ्री। तो आपको पता ही है फिर मिर्ज़ापुर वन में कितनी गालियाँ थी, मिर्ज़ापुर टू में कितनी गालियाँ थी, और थ्री में तो फिर गाली फ्री नहीं होगा फिर वो, समझ जाओ। और अब एक ही बात कहूँगा, ज़्यादा मत कीजिए भीड़, वरना आपको हो सकता है कोविड, उसका भी ध्यान रखिए। सुबह से टीवी देख रहा हूँ, पूरा मूड ख़राब हो गया। न्यूज़ चैनल देख रहा हूँ, मूड ख़राब हो गया। मूड तो ख़राब होगा ही ना भाई, जितनी टीवी की खूबसूरत खूबसूरत एंकर है सब भयंकर लग रही है, मुंह को कवर कर रखा है, मास्क पहन रखा है, मूड ख़राब हो गया। आज पहली बार फील्ड में, मैदान में उतरी है, लेकिन मास्क लगा के। और भारत बंद के समर्थन में बिल्कुल नहीं हूँ मैं। भारतीय बंद थी, समझ में आ रहा था उसका दोष था, भाई भारत का क्या दोष है, वो क्यों बंद हुआ? और इसमें किसानों के साथ में दो दो पप्पू है, एक पप्पू यादव और दूसरा पप्पू, समझ गए आप, समझ गए। और इन सबका मानना है कि किसानों की हेल्प करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए। हमें किसानों के लिए एक मंडी का वातावरण निर्माण करना है, मंदी का नहीं।
मार्केट चाहिए, मार्केट नहीं। और अगर ऐसा सब कुछ हुआ तो ये पीटी अपने सारे अवार्ड वापस करेगा, सारे अवार्ड वापस करेगा।